So students, हम लोग ने अब तक सेलेना ICSE चैप्टर calorimetry में ये सारे टॉपिक्स देख लिए हैं, जैसे concepts of heat, temperature, heat versus temperature, factors determine quantity of heat of a body, difference between heat and temperature, heat capacity, specific heat capacity और दोनों का डिफरेंस। और अभी ठीक पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने देखा था specific heat capacity of some common substances, calorimeter क्या होता है, और हम लोग ने एग्जाम्पल वन टू इलेवन में हम लोग सेवन तक पहुंच गए थे। अब हम लोग इस वीडियो में एग्जाम्पल एट के आगे बढ़ेंगे और एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर थर्टी तक पूरा करेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं।
आइए देखते हैं एग्जाम्पल एट। एग्जाम्पल एट क्या कहता है? A metal piece of mass twenty gram is heated to a constant temperature of hundred degree Celsius. So एक मेटल का पीस है जो बीस ग्राम का है, उसको हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया गया है। Then it is added in a calorimeter of mass fifty gram and specific heat capacity point four two joule per gram per Kelvin contains fifty gram of water at twenty degree Celsius. फिर कैलोरीमीटर जिसमें मास फिफ्टी ग्राम है और उसका specific heat capacity point four two gram है और उसमें फिफ्टी ग्राम वाटर है ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे। ठीक है, अच्छा, after stirring the water the highest temperature recorded is twenty two degree Celsius. अब इन्होंने कहा उसके बाद जब मिलाया गया तो जो फाइनल टेम्परेचर बना या जो हाईएस्ट टेम्परेचर बनता है वो ट्वेंटी टू डिग्री सेल्सियस होता है। अब आप बताइए, calculate the specific heat capacity of metal और specific heat capacity of water इन्होंने दिया हुआ है जो कि है four point two joule per gram per Kelvin. Basically specific heat capacity of metal का हमें पता करना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको थर्टी सेकंड देता हूं और मैं आपको एक हिंट भी दे देता हूं। बेसिकली आपको करना क्या होगा, आपको सबसे पहले ये समझना होगा कि यहाँ पे हीट एनर्जी कौन दे रहा है। तो ऑब्वियस बात है यहाँ पे मेटल हीट एनर्जी दे रहा है, कैलोरीमीटर एनर्जी ले रहा है और वाटर भी एनर्जी ले रहा है। मतलब यहाँ पे आपको ऐसा सोचना पड़ेगा कि अगर कोई भी हीट एनर्जी लॉस नहीं हो रही है इन सब के अलावा, तो heat energy given by metal is equal to total heat energy taken by calorimeter plus total heat energy taken by water. और बस ये सोचते हुए आपको energy is equal to mass, specific heat और टेम्परेचर या डेल्टा टी का आपको फार्मूला लगाना होगा, M C delta T, that is Q is equal to M C delta T. ये फार्मूला लगाते हुए आपको इसको सॉल्व करना है। मैं आपको थर्टी सेकंड का टाइम दे रहा हूँ, एक बार ट्राई जरूर करिए।
चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। सो, मान लीजिए specific heat capacity of metal जो है वो C होता है, तो C joule per gram per kelvin, ये हमने मान के चला। फिर heat energy given by metal, metal कितनी हीट एनर्जी दे रहा है, Q is equal to M C delta T। यहाँ पे M क्या है twenty, C specific heat capacity है, और डेल्टा T देखिए यहाँ पे हंड्रेड से ट्वेंटी टू गया है, ठीक है, तो हंड्रेड से ट्वेंटी टू ये मेरा हो जाएगा डेल्टा T, तो हंड्रेड माइनस ट्वेंटी टू तो बन जाएगा ये heat energy given by metal is equal to twenty into C into delta T hundred minus twenty two which is equal to one five six zero C joule. ठीक, ये मेरी क्वेश्चन बन जाती है वन। अब ये एनर्जी कौन ले रहा है, ये ले रहा है कैलोरीमीटर और वाटर, तो ठीक है इन दोनों को भी सॉल्व करते हैं। तो heat energy taken by calorimeter is equal to mass हमें पता है फिफ्टी, इसका SPECIFIC HEAT CAPACITY भी दिया हुआ है पॉइंट फोर टू, और डेल्टा टी ये देखिए ट्वेंटी टू से ट्वेंटी तक गया ना, ट्वेंटी टू डिग्री सेल्सियस था जो कि फाइनल टेम्परेचर बनता है ट्वेंटी टू। ठीक है, तो हमें डेल्टा टी हमेशा निकालना है, डेल्टा टी हमेशा पॉजिटिव होता है, तो twenty two minus twenty joule. ठीक, और इसको जो हम लोग सॉल्व करते हैं तो ये आंसर आता है फोर्टी टू जूल। ठीक, अब इसके बाद heat energy taken by water भी निकालना है, तो सेम यहाँ पे मास फिफ्टी है, SPECIFIC HEAT CAPACITY मेरा फोर पॉइंट टू है और delta T twenty two minus twenty है, और इसको जब हम लोग सॉल्व करते हैं तो ये हो जाता है फोर ट्वेंटी जूल। अब इसके बाद हमें देखना है total heat energy taken by calorimeter, वो कितना हो जाएगा, simple heat energy taken by calorimeter और heat energy taken by water, इन दोनों को ऐड कर दीजिए, तो forty two joule plus four twenty joule, इसको जब हम लोग ऐड करते हैं तो ये जाता है फोर सिक्सटी टू जूल। अब अगर कोई भी हीट एनर्जी लॉस नहीं होती है तो उस केस में फॉर्मूला बनता है heat energy given by metal is equal to total heat energy taken by calorimeter plus water. तो heat energy given by metal from equation number one हमें पता है one five six zero C, और ये हो जाता है फोर सिक्सटी टू। फिर बाद में सी का हमने वैल्यू निकालते हैं तो ये हो जाएगा four sixty two by one five six zero which is comes as point three joule per gram per kelvin. ये आपका SPECIFIC HEAT CAPACITY उस मेटल की निकल आती है। इसकी क्विक टिप ये है कि आपको हमेशा ध्यान देना होगा कि if there is no loss of heat energy then heat energy given by metal is equal to heat energy taken by calorimeter and water. और दूसरा जो डेल्टा टी होता है वो हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होती है।
आइए देखते हैं एग्जाम्पल नंबर नाइन। ये कह रहा है a hot iron ball of mass point two K G is added into point five K G of water at ten degree Celsius. तो एक आयरन का बॉल है जो गर्म है, हॉट आयरन बॉल, जिसका मास पॉइंट टू के जी है, उसको एक point five K G of water जिसका टेम्परेचर टेन डिग्री सेल्सियस था उसमें डाल दिया गया। मतलब एक गर्म लोहे के बॉल को जो पॉइंट टू के जी का था उसको पॉइंट फाइव के जी वाटर में जिसका टेम्परेचर टेन डिग्री सेल्सियस था उसमें डाल दिया गया। अब इसके बाद जो टेम्परेचर बनता है, the resultant temperature is thirty degree Celsius. ठीक है, अब इन्होंने कहा है calculate the temperature of hot ball, वो कित वो जो बॉल थी हॉट बॉल उसका टेम्परेचर कितना था। Specific heat capacity of iron three thirty three three six joule per K G per kelvin दिया हुआ है, और specific heat capacity of water हमें याद भी होनी चाहिए four point two joule into ten to power three joule per K G per kelvin. ठीक है, अब इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको हिंट देता हूं। यहाँ पे सिंपल सा है, हॉट एनर्जी टेकन आपको समझना है और हॉट एनर्जी गिवन, ये सिंपल था आपको लॉजिक समझना है, जैसा कि हम लोगों ने एग्जाम्पल एट में देखा था। तो यहाँ पे आप ये समझिए, आप एक ऐसा अज्यूम करिए, और ये क्वेश्चन में आपको लिखना भी है कि assuming that there is no loss of heat energy, then जितनी एनर्जी वो गर्म बॉल देगी उतनी ही एनर्जी वाटर लेगा। ठीक है, ये कंसेप्ट रखना है आपको। तो heat energy given by ball is equal to heat energy taken by water, और हीट एनर्जी का आपको फॉर्मूला पता है Q is equal to M C delta T. बस दोनों साइड की वैल्यू को आपको बराबर करके हॉट बॉल का टेम्परेचर निकाल लेना है। ठीक है, ये थोड़ा बहुत एग्जाम्पल एट से मिलता जुलता है, बट वहां पे SPECIFIC HEAT CAPACITY पूछा गया था, लेकिन यहाँ पे इन्होंने टेम्परेचर पूछा है। लॉजिक दोनों का सेम है। सो, यहाँ पे आपको fall in temperature of ball और rise in temperature of water, ये लॉजिक से समझते हुए आपको Q is equal to M C delta T formula लगाते हुए सॉल्व करना है। मैं आपको थर्टी सेकंड का टाइम देता हूँ, एक बार ट्राई जरूर करिएगा।
चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करते हैं। मान लीजिए टेम्परेचर उस हॉट बॉल का था टी डिग्री सेल्सियस, ठीक है, जो हमें निकालना है। अब हॉट बॉल जो थी उसका टेम्परेचर टी से वो थर्टी डिग्री सेल्सियस तक आता है, क्योंकि रिजल्टेंट जो टेम्परेचर है, जो फाइनल टेम्परेचर बनता है वो थर्टी डिग्री सेल्सियस था। तो fall in temperature of ball हो जाता है T minus thirty degree Celsius. अब rise in temperature of water, भाई पहले वाटर का टेम्परेचर टेन डिग्री था, लेकिन जब उसमें गर्म लोहे का बॉल डाला गया तो उसका टेम्परेचर बढ़ा, ठीक है, तो टेन से थर्टी पे गया, तो rise in temperature of water ये हो जाता है delta T which is difference of temperature, जो हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होता है, और that will become thirty minus ten degree Celsius. कभी भी टेन माइनस थर्टी मत कर दीजिएगा, मैं हमेशा बोलता हूँ ये पॉजिटिव वैल्यू हमेशा रहती है डिफरेंस, ठीक है, जो डेल्टा टी होता है, इसीलिए हम लोग thirty minus ten degree Celsius करेंगे। और heat energy given by ball वो हो जाता है Q is equal to M C delta T. M यहाँ पे इस बॉल का है पॉइंट टू के जी, सी दिया हुआ है three three six joule per K G per kelvin, और टी जो है हमें निकालना है तो टी माइनस थर्टी, ये हमारा पहला इक्वेशन बन जाता है। और इसके बाद heat energy taken by water, अभी बॉल ने तो दिया तो टेक कौन करेगा, वाटर। इसका भी same formula Q is equal to M C delta T, M की वैल्यू है पॉइंट फाइव, सी क्वेश्चन में दिया हुआ है, HEAT CAPACITY ऑफ वाटर हमें पता भी है four point two into ten to power three. फिर उसके बाद डेल्टा टी जो वाटर का था वो थर्टी से टेन पे आया, तो that's why thirty minus ten joule, ये हमारा हो जाता है equation number two. Now assuming that there is no loss of heat energy, कोई भी और हीट एनर्जी इन दोनों के अलावा कहीं पे भी लॉस नहीं होती है, तो जितना बॉल ने हीट एनर्जी दिया उतना वाटर ने हीट एनर्जी लिया, तो heat energy given by ball is equal to heat energy taken by water. बस इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू को आमने सामने रख देंगे, तो point two into three three six into T minus thirty is equal to point five into four point two into ten power three into twenty. इसको हम लोग फर्दर सॉल्व करते हैं तो ये हो जाता है sixty two sixty sixty seven point two T minus two zero one six is equal to four two triple zero, then sixty seven point two T is equal to four two triple zero plus two zero one six, और ये हो जाता है four four zero one six. इससे हम लोग टी की वैल्यू निकालते हैं four four zero one six upon sixty seven point two, और इसको फर्दर सॉल्व करने पे आता है six five five degree Celsius. So temperature of hot ball वो था six five five degree Celsius. इस क्वेश्चन की जो क्विक टिप है वो ये है कि आपको हमेशा ध्यान देना चाहिए कि यहाँ पे एनर्जी कौन दे रहा है और कौन ले रहा है, ठीक है। यहाँ पे केवल वाटर जो एनर्जी वो ले रहा था और बॉल जो था हॉट बॉल वो एनर्जी दे रहा था। बस दोनों का ही इक्वेशन आपको सामने सामने रख करके और उसको सॉल्व कर देना है।
और डेल्टा टी हमेशा पॉजिटिव वैल्यू रहती है। ये दो क्विक टिप थी। अब देखते हैं example number ten. Example number ten कह रहा है what mass of liquid A of specific capacity point eight four joule per gram per kelvin at a temperature forty degree Celsius must be mixed with hundred gram of liquid B of a specific heat capacity two point one joule per gram per Kelvin at twenty degree Celsius so that the final temperature of mixture be thirty two degree Celsius. मतलब यहाँ पे क्या एक लिक्विड है जिसका SPECIFIC HEAT CAPACITY उन्होंने दिया है और उसका टेम्परेचर चालीस डिग्री सेल्सियस है, और उन्होंने कहा है कि वो मिक्स करते हैं एक hundred gram of liquid B जिसका SPECIFIC HEAT CAPACITY भी दिया हुआ है और उसका टेम्परेचर बीस डिग्री सेल्सियस है। इन्होंने कहा है कि अगर हम इसको मिक्स करते हैं तो final temperature of mixture thirty two degree Celsius बन जाए। ठीक है, तो इन्होंने कहा लिक्विड ए का हम क्या मास, कितना लिक्विड ए हम मिलाएं कि जिससे हमारा final temperature of mixture thirty two degree Celsius बन जाए। ठीक है, अब इन्होंने देखिए इसको सॉल्व करने के लिए एक सिंपल सा जो हम लोग अब तक पढ़ते आ रहे हैं, आपको सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि heat energy given by A कितना है और heat energy taken by liquid B कितना है। और सिंपल सा फॉर्मूला हमें सेम लगाना है, assuming that there is no loss of heat energy, तो heat energy given by A is equal to heat energy taken by B, और सिंपल सा फॉर्मूला है Q is equal to M C delta T। यहाँ पे हमें M निकालना है A का, ठीक है, जो लिक्विड A था, बस हमें M निकाल लेंगे दोनों इक्वेशन के सामने करके। ये देखिए, ये हम लोगों ने अभी जो एग्जाम्पल नाइन पढ़ा था ये उसी का एक समझिए दूसरा वर्जन है। वहाँ पे हमें T निकाला था, यहाँ पे हमें M निकालना है, बाकी सेम लॉजिक है। ठीक है, मैं आपको थर्टी सेकेंड देता हूँ, एक बार ट्राई जरूर करिएगा। आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। मान लीजिए let M G of liquid A is required, माना कि m ग्राम उस लिक्विड का जो लिक्विड ए है वो हमें लगेगा। ठीक है, तो fall in temperature of liquid A, अब लिक्विड ए का टेम्परेचर देखिए चालीस से बत्तीस डिग्री तक गया है, तो फॉल इन टेम्परेचर, तो डेल्टा टी यहाँ पे क्या हो जाएगा चालीस माइनस बत्तीस डिग्री सेल्सियस। अब rise in temperature of B, B का टेम्परेचर कितना था बीस, वो कहाँ तक गया बत्तीस, तो उसका टेम्परेचर राइज हुआ, तो thirty two minus twenty degree Celsius. अब यहाँ पे देखिए, हमें अगर A का हीट एनर्जी निकालना है तो वो हो जाएगा heat energy given by m gram of liquid A, Q is equal to M C delta T. M हमें पता नहीं है, C बताया हुआ है point eight four joule per gram per kelvin into delta T भी हमें पता है forty minus thirty two joule. इसको हम लोग इक्वेशन नंबर वन बोलते हैं। सेम is, जब A ने हीट एनर्जी दी है तो हीट एनर्जी लेगा कौन, लिक्विड B। ये मान के चलते हैं कि इसके अलावा कोई भी और हीट एनर्जी लॉस नहीं हुई है, तो यहाँ पे heat energy taken by hundred gram of liquid B is equal to hundred into two point one into जो डेल्टा टी है वो है thirty two minus twenty joule. ये हमारा हो जाता है इक्वेशन नंबर टू। बस इसके बाद सिंपल सा लॉजिक है कि assuming that there is no heat loss then heat energy given by A is equal to heat energy taken by B। और इसको हम लोग लिख सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन और टू के बेसिस पे m into point eight four into eight is equal to hundred into two point one into twelve. और यहाँ से हम लोग जब m की वैल्यू निकालते हैं तो ये हो जाता है hundred into two point one into twelve upon point eight four into eight, और ये हो जाता है थ्री सेवेंटी फाइव ग्राम। तो मतलब लिक्विड A का जो मास हमें चाहिए वो होगा थ्री सेवेंटी फाइव ग्राम। इस क्वेश्चन की क्विक टिप ये है कि आपको सेम लॉजिक लगाना है Q is equal to M C delta T के बेसिस पे, ये देखते हुए कि किस लिक्विड का टेम्परेचर गिर रहा है और किस लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ रहा है। तो यहाँ पे heat energy given by liquid A is equal to M C delta T है और heat energy taken by liquid B ये निकालने के लिए भी आप एम सी डेल्टा टी को समझते हुए इन दोनों को इक्वेशन के बेसिस पे आप सॉल्व कर सकते हैं, राइट। और आपको ये भी एज्यूम करना है कि इसके अलावा कोई भी हीट एनर्जी लॉस नहीं हो रही है, ये आपको क्वेश्चन में लिखना भी है। और डेल्टा टी जैसे मैं हमेशा बताता हूँ ये हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होती है। एग्जाम्पल नंबर eleven क्या कहता है, water initially at twenty degree Celsius at a height of one point six eight kilometre above the ground fall down on ground. मतलब पानी वन पॉइंट सिक्स एट किलोमीटर ऊपर से जब गिर रहा है तो उसका टेम्परेचर है ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। और इन्होंने इसकी SPECIFIC HEAT CAPACITY बताया है forty two hundred joule per K G per kelvin. अब इन्होंने पूछा है find the final temperature of water on reaching the ground. इन्होंने कहा है जब वो पानी ज़मीन पे गिरता है तो उसका फाइनल टेम्परेचर बताइए, और यहाँ पे जी की वैल्यू बताई है ten metre per second square. ठीक है, इसको समझने के लिए आप ये एग्जाम्पल केवल ऐसे समझिए कि एक पानी को जो टेम्परेचर कुछ ज़्यादा था उसको हम किसी और पानी में हम मिला रहे हैं। ठीक है, वो कैसे मैं आपको बताता हूँ। आप ये समझिए कि जब वाटर की हाइट h थी, ठीक है, यहाँ पे वन पॉइंट सिक्स एट दिया हुआ है। उस हाइट पे जो उसकी पोटेंशियल एनर्जी थी वो कन्वर्ट होती है काइनेटिक एनर्जी में, और जब काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होती है तो उस समय ये मान के चलिए कि उसका कोई भी एनर्जी लॉस नहीं होता है। मैं क्या बोल रहा हूँ, इसका मतलब ये होगा कि potential energy M G H जो उस समय पानी की थी वो ही बराबर हो जाएगी एम सी डेल्टा टी के। ठीक है, तो M G H is equal to M C delta T, ये समझते हुए आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करिए। और मैं आपको देता हूँ थर्टी सेकेंड्स, उसके बाद मैं इसको सॉल्व करके आपको दिखाता हूँ। आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। See, given initial temperature is twenty degree Celsius. सबसे पहले पानी का टेम्परेचर कितना था, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। जी इन्होंने बताया है ten metre per second square. Height भी इन्होंने दिया है h is equal to one point six eight kilometre, जिसको हम लोग मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा one point six eight into ten to power three metre. Specific heat capacity of water हमें पता भी है, इन्होंने दिया भी है, which is forty two hundred joule per K G per kelvin. अब देखिए यहाँ पे बताया कि शुरू में initially water at height h, जब हाइट h पे था तो उसका potential energy which is M G H stored in it वो उसमें था। ठीक है, तो वाटर की जो पोटेंशियल एनर्जी थी वो थी हमारी एम जी एच, जो कि चेंज होती है काइनेटिक एनर्जी में जब वो गिर रहा होता है, और जब वो जमीन पे गिरता है तब वो काइनेटिक एनर्जी बराबर हो जाती है पोटेंशियल एनर्जी के, right. On reaching the ground water has the kinetic energy equal to the initial potential energy which is equal to M G H. जब वो स्ट्राइक करता है ग्राउंड से तो heat energy M C delta T से, तो अगर delta T rise in temperature है उस पानी का, एज्यूमिंग कि कोई भी काइनेटिक एनर्जी जो उस वाटर की थी वो चेंज नहीं होती है हीट एनर्जी में, then there is no loss of energy.
इस सिद्धांत के बेसिस पे हम लोग लिख सकते हैं M G H is equal to M C delta T, या rise in temperature delta T is equal to G H upon C. बस वैल्यू पुट करते हैं, जी की वैल्यू हमें पता ही है टेन और एच की वैल्यू है one point six eight into ten to power three upon C की वैल्यू हमें पता ही है फोर टू डबल जीरो। जब इसको सॉल्व करते हैं तो फोर डिग्री सेल्सियस इसका आंसर आता है। Hence final temperature of water on reaching the ground is equal to क्या होगा, सबसे पहले तो इनिशियल टेम्परेचर उस पानी का क्या था, वो था ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। फिर राइज इन टेम्परेचर कितना हो जाएगा वो हमें अभी पता चला है which is four degree Celsius. तो इन दोनों को ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा twenty degree Celsius plus four degree Celsius which is equal to twenty four degree Celsius, और ये हो जाता है हमारा आंसर एग्जाम्पल नंबर इलेवन का। इस एग्जाम्पल की जो क्विक टिप है वो ये है, जब पानी ग्राउंड पे पहुंचता है तो उसकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो इक्वल टू हो जाती है initial potential energy which on striking the ground change into heat energy M C delta T. That's why M G H is equal to M C delta T. ये लॉजिक आपको समझना होगा इस एग्जाम्पल में। आइए देखते हैं एक्सरसाइज इलेवन ए, जिसमें पहला क्वेश्चन है डिफाइन the term heat. तो इसका आंसर हो जाएगा heat is the sum total of kinetic and potential energy of all the molecules in the given substance. और एक डेफिनेशन और भी बनती है जो कि है heat, the energy of random motions of the molecules of a substance is called heat energy. या हम लोग ये भी कह सकते हैं heat, it is a form of internal kinetic energy of a body which produces in the sensation of hotness or coolness. Next question है name the S I unit of heat. S I unit of heat is joule. Third question है define the term calorie, how is it related to joule. So friends, calorie, it is the heat required to raise the temperature of one gram of water through one degree Celsius, and relation with joule is one calorie is equal to four point one eight six joule or four point two joule nearly. Next question four is saying define one kilocalorie of heat. one kilocalorie of heat is the heat energy required to raise the temperature of one kilogram of water from fourteen point five degree Celsius to fifteen point five degree Celsius. Friends, यहाँ पे टेम्परेचर डिफरेंस आपको जरूर ध्यान देना है कि यहाँ पे fourteen point five degree Celsius to fifteen point five degree Celsius हम लोग को लिखना बहुत जरूरी है, ठीक है, तो ये जरूर लिखिएगा।
Question five कह रहा है define temperature and name its S I unit. So temperature basically क्या होता है? The quantity which determine the direction of flow of heat between two bodies kept in contact is called temperature. या हम लोग ये भी कह सकते हैं it is the quantity which tells the state of body. S I unit of temperature is Kelvin. Question six is differentiate between heat and temperature. Heat क्या होता है? It is a form of energy. S I unit of heat is joule. It is measured by principle of calorimetry and it is an additive quantity. Temperature क्या होता है? It is a quantity which tells the state of body. S I unit is Kelvin. It is measured by thermometer and it is not an additive quantity. Question seven is define calorimetry. The measurement of the quantity of heat is called calorimetry. That's the answer. Question eight is saying define the term heat capacity and state its S I unit. So heat capacity of a body is the amount of heat energy required to raise its temperature by one degree Celsius or one Kelvin. Heat capacity का formula होता है heat capacity C dash is equal to amount of heat upon rise in temperature. So C dash is equal to delta Q upon delta T. Unit of heat capacity S I unit में होती है जूल पर डिग्री सेल्सियस और joule per Kelvin. Question nine is saying define the term specific heat capacity and states its S I unit. Specific heat capacity of a substance is the amount of heat required to raise the temperature of its unit mass through one degree Celsius or one Kelvin. Specific heat capacity का formula होता है specific heat capacity छोटा c is equal to amount of heat upon mass into rise in temperature. तो ये हो जाता है C is equal to delta T upon mass into delta T. Unit of specific heat होती है in S I unit which is joule per kg per Kelvin और joule per kg per degree Celsius. Question ten में बोलता है how is the heat capacity of a body related to specific heat capacity of its substance. तो यहाँ पे केवल मास का फर्क आता है। तो heat capacity of a body of unit mass is called its specific heat capacity.
Question eleven is state three difference between heat capacity and specific heat capacity. तो heat capacity का पहला difference है it is the amount of heat energy required to raise the temperature of entire body by one degree Celsius. Second difference is it depends on the mass of the body. More the mass of the body, more is its heat capacity. And the third difference is its unit is joule per Kelvin. This is about heat capacity. अब देखते हैं specific heat capacity के बारे में। So the first point is it is the amount of heat energy required to raise the temperature of unit mass of body by one degree Celsius. ठीक है, सो HEAT CAPACITY में क्या था, एंटायर बॉडी था, यहाँ पे यूनिट मास है वन डिग्री सेल्सियस जिसका हम लोग को हीट एनर्जी बढ़ाना रहता है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट है it does not depends on the mass of the body, whereas heat capacity में it depends on mass of the body, where more the mass of the body more is it heat capacity. लेकिन specific HEAT CAPACITY में it is the characteristics of the substance of the body. And third point is specific heat capacity की जो यूनिट होती है वो होती है joule per K G per Kelvin. Question twelve है name a liquid which has the highest specific heat capacity. We all know which is water. Question thirteen is saying write the appropriate value of specific heat capacity of water in S I unit. Approximate value of specific heat capacity of water in S I unit is forty-two hundred joule per kilogram per Kelvin. Question number fifteen is saying specific heat capacity of a substance A is three point eight joule per gram per Kelvin and of substance B is zero point four joule per gram per. Which substance is a good conductor of heat? How do you arrive at your conclusion? So friends, we already know substance B is a good conductor of heat. Why? Because specific heat capacity of B is less than A. Question six is saying name two factors on which the heat energy liberated by a body on cooling depends. First, so the answer is the two factors are first material of the body and second is temperature of the body. Question number seventeen is saying name three factors on which heat energy absorbed by a body depends and state how does it depends on them. So the answer is first part is mass of the body. So the amount of heat energy absorbed by a body is directly proportional to the mass of the body. Second is nature of the body. The amount of heat energy absorbed by a body depends upon the nature of the body, that is specific heat capacity. And the amount of heat energy absorbed is directly proportional to the rise in temperature.
Question number eighteen is saying write the expression for the heat energy Q received by M kilogram of a substance of a specific heat capacity C joule per kilogram per Kelvin when it is heated through delta T degree Celsius. Expression for heat received Q is equal to mass of a substance into specific heat capacity into rise in temperature. So Q is equal to M C delta T. Question number nineteen is saying same amount of heat is supplied to two liquid A and B. The liquid A shows a greater rise in temperature. What can you say about the heat capacity of A as compared to that of B? Friends, we already know heat capacity of A is less than of B. Question number twenty. Two metallic block P and Q having their mass in the ratio two is to one are given same amount of heat. Their temperature rise by same amount. Compare their specific heat capacity. So specific heat capacity C is equal to amount of heat supplied upon mass into rise in temperature, right? So C is equal to Q upon M C delta T. Now for the block P and Q, heat supplied and rise in temperature is same. So set the mass of P and Q be two M and M and their specific heat capacity be C one and C two respectively. So C one is equal to Q upon two M into delta T and C two is equal to Q by M into delta T. So C one is to C two is equal to Q upon two M into delta T divided by Q upon M into delta T, which will become Q upon two M into delta T into M into delta T upon Q. So C one is to C two is equal to one by two, which is equal to one is to two. Question twenty-two is saying, what is the principle of method of mixture? What other name is given to it? Name the law on which this principle is based. Principle of method of mixture is saying heat energy lost by hot body is equal to heat energy gained by cold body. Other name is principle of calorimetry. Law on which principle of mixture is based on law of conservation of energy. Question twenty-two. A mass M one of a substance of a specific heat capacity C one at temperature T one is mixed with a mass M two of other substance of a specific heat capacity C two at a lower temperature C two.
Did deduce the expression of for the temperature of a mixture. State the assumption made if any.
Substance one at higher temperature, mass of substance is equal to M one, specific heat capacity of substance is equal to C one, higher temperature of substance is equal to T one. Substance two at lower temperature, mass is equal to M two and specific heat capacity is equal to C two, temperature is equal to T two. Now let's temperature of mixture is equal to T, then heat loss by substance one is equal to heat gain by substance two. We can write this as M one C one T one minus T is equal to M two C two T minus T two, or we can write this also as M one C one T one minus M one C one T is equal to M two C two T minus M two C two T two. Further, if we solve, we can write this as M two C two T two plus M one C one T one, which is equal to M two C two T plus M one C one T. Now if we take the common of T, this will become M one C one plus M two C two T is common is equal to M one C one T one plus M two C two T two. We can write this as T is equal to M one C one T one plus M two C two T two upon M one C one plus M two C two.
Question twenty-three is saying, why do farmer fill their field with water on a cold winter night? See friends, since specific heat capacity of water is very high, right? So farmer fill their fields with water to protect the crop from frost, as heat in water does not allow temperature in surrounding fall below zero degrees Celsius. On the other hand, in the absence of water on cold night, temperature fall below zero degrees Celsius, the water in the fine capillaries of plant will freeze and vein will burst due to increase in volume of water on freezing, and the plant will die and crop will destroyed. Question twenty-four. Discuss the role of high specific heat capacity of water with reference to climate in coastal area. Specific heat capacity of water is about five times as high as that of sand, which is land. And when equal mass of water and sand are heated to same temperature, heat absorbed or given out by water is five times that of sand. Hence, earth is heated or cooled more quickly as compared to water. Therefore, thus there is a large difference in temperature between land and sea, due to which land and sea breezes are caused. It makes the climate near the seashore moderate. Question number twenty-five.
Water is used in hot water bottle for fomentation. Give a reason. Answer is hot water bottles are used for fomentation since water does not cool quickly due to its large specific heat capacity. Question twenty-six. What property of water make it an efficient coolant? Answer is it is due to high specific heat capacity of water that it is used as effective coolant in radiator, in car and generator. It can extract more heat. Question twenty-four. Give one example each where high specific heat capacity of water is used, first as coolant and second as heat reservoir. Answer is high specific heat capacity of water is used as coolant in car radiators and generator as more heat from heated part of machine can be removed without much rise in temperature of water. Second, as a heat reservoir is high specific heat capacity of water is used as a reservoir in hot water bottle for fomentation as heat is lost for very long time without water in bottle getting cold. Question twenty-eight is saying a liquid X has specific heat capacity higher than liquid Y. Which liquid is used as first coolant in car radiator and second heat reservoir to keep juice bottle without freezing? So the answer is liquid X. Why? Because specific heat capacity is high, and liquid which considered as a heat reservoir to keep juice bottle without freezing is again liquid X. Question twenty-nine. What is calorimeter? Name the material of which it is made of. Give two reasons for using the material stated by you. Out of three material A, B and C of specific heat capacity nine hundred joule per kilogram per degree Celsius, three eighty joule per kilogram per Celsius and four sixty joule per kilogram per Celsius respectively, which will you prefer for calorimeter, and give the reason. And the last part of this question is saying, how is the loss of heat due to radiation minimized in a calorimeter? So the answer is calorimeter. Calorimeter in a, is a cylindrical vessel which is used to measure the amount of heat gained or lost by a body when it is mixed with other body. Material used to make it is a copper sheet, and the reason is copper is a good conductor of heat, so the vessel soon acquires the temperature of its content. Copper has low specific heat capacity and the amount of heat energy taken by calorimeter for its content to acquire temperature of its content is negligible.
For calorimeter, metal B will be used, and the reason is its specific heat capacity is the lowest, so it will take least heat from its contents to acquire the temperature of contents. And to prevent heat transfer by radiation, the wall of calorimeter are polished and made smooth from inside as well as outside. And the last question is question number thirty, is saying, why is the base of cooking pan made thick and heavy? A thick and heavy base has large thermal capacity and may impart heat at low temperature, which makes to bread for its proper baking.